हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे SSC CGL 2017 Tier 1 का सेट ट्वेंटी थर्ड, और ये पेपर हुआ था 17/8/2017 को मॉर्निंग शिफ्ट में। तो इसके 25 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे और इन 25 क्वेश्चंस की मदद से आपको काफ़ी सारे दूसरे क्वेश्चंस भी सीखने को मिलेंगे, क्योंकि आ, मैं सारे ऑप्शंस डिस्कस करता हूँ इन सारे सभी सेट्स में। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये है स्पॉटिंग एरर का question, the view of the down stream and directly down the bridge was awesome. काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें हम ये बोल रहे हैं व्यू मतलब किसी चीज़ का दृश्य या नज़ारा, डाउन स्ट्रीम मतलब नीचे जो झरना था उसका, उसके नज़ारे की या उसके दृश्य की बात इसमें हो रही है। The view of the down stream and directly down the bridge was awesome, मतलब डाउन स्ट्रीम का जो दृश्य था या जो साइट थी उसकी, वो काफ़ी ऑसम था, काफ़ी अट्रैक्टिव था, काफ़ी अच्छा था। अब इस सेंटेंस में देखिए, the the view of the down stream, यदि आप ऐसे बोलें इस एंड को यदि आप यहाँ से हटा दें तो ये हो जाएगा the view of the down stream directly down the bridge. मतलब डाउन स्ट्रीम क्या है, इसमें एक नाउन है जिसको डाउन स्ट्रीम मतलब नीचे जो पानी की धारा बह रही थी उसकी बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। और यदि यहाँ पर एंड आप हटा दें तो ये नाउन जो है इस एडजेक्टिव से जुड़ जाएगी, तो ये सेंटेंस हो जाएगा the view of the down stream directly down the bridge. Bridge के ठीक नीचे, डायरेक्टली डाउन द ब्रिज मतलब ब्रिज के ठीक नीचे जो पानी की धारा थी उसका जो व्यू था, उसका जो दृश्य था वो काफ़ी ऑसम था, काफ़ी अच्छा था, अट्रैक्टिव था, ठीक है। तो यहाँ पर एंड जो है वो सुपरफ्लुअस है, यानी एक्स्ट्रा है, यहाँ पर एंड की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि डाउन स्ट्रीम जो नाउन है उसको आप मॉडिफाई कर रहे हैं एक एडजेक्टिव से, डायरेक्टली डाउन द ब्रिज. मतलब डाउन स्ट्रीम कहाँ पर था इसकी विशेषता हम बता रहे हैं इस फ्रेज से कि डायरेक्टली डाउन द ब्रिज. तो एक एडजेक्टिव फ्रेज से हम एक नाउन की विशेषता बता रहे हैं कि the view of the down stream directly down the bridge was awesome, ठीक है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन है और काफी ट्रिकी ये क्वेश्चन है। तो इसमें एंड इसमें इसलिए नहीं आएगा क्योंकि एंड के थ्रू हम दो दो इक्वल कंपोनेंट्स को जोड़ते हैं, दो नाउन को, दो प्रोनाउन को या दो कोई भी एंटिटी को। तो एंड यहाँ पर इसलिए हम नहीं लगा सकते क्योंकि यहाँ पर एक है एडवर्ब और यहाँ पर है नाउन, तो नाउन और एडवर्ब को हम एंड से नहीं जोड़ सकते, ठीक है। एक ये रीजन है। और एंड को आप हटा देते हैं तो ये जो नाउन है, डाउन स्ट्रीम जो नाउन है, ये इस एडजेक्टिव से जुड़ जाएगी। ये एक एडजेक्टिव फ्रेज है डायरेक्टली डाउन द ब्रिज, ठीक है। तो डायरेक्टली डाउन द ब्रिज के थ्रू हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं डाउन स्ट्रीम की।
तो एंड हटा के ये सेंटेंस सही हो जाएगा। अब एंड को आप हटाएंगे तो एंड जो है ये किस पार्ट में है, बी पार्ट में है, इसलिए इस पर्टिकुलर सेंटेंस का जो आंसर होगा वो होगा आपका बी। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। His name was hardly known out his own country, मतलब उसका जो नाम था वो मुश्किल से उसके देश में जाना जाता था। His name was hardly known, known के बाद हम आउट नहीं लगाते, नोन के बाद हम टू लगा सकते हैं। Known to his own country, known के बाद नॉर्मली हम टू लगाते हैं, तो ये आउट नहीं आएगा यहां पर, और इसमें आपका आंसर होगा बी। ये फिलर्स के क्वेश्चन है। The fun reduce significantly when mom decided to tag along. देखिए इसमें एक वर्ड आया है क्यूशेंट। क्यूशेंट का मतलब होता है कि एक फैक्टर होता है क्यूशेंट, मतलब किसी भी चीज की क्वांटिटी या उसके, उसकी डिग्री को यह बताता है, ठीक है। यदि मैं बोलूं कि इंटेलिजेंस क्यूसेंट, तो इंटेलिजेंस क्यूसेंट का मतलब होगा इंटेलिजेंस की उसमें किसी व्यक्ति में मात्रा कितनी है या उसकी डिग्री कितनी है। क्यूसेंट एक फैक्टर होता है, ठीक है। तो यहां पर हम बोलेंगे इसको fun quotient. Fun quotient reduced significantly when mom decided to tag along. देखिए सपोज चार लोग हैं और चार लोग कहीं जा रहे हैं पार्टी मनाने या पिकनिक मनाने, और उसमें आप किसी को ले जाना नहीं चाहते, मतलब ऐसे, ऐसे किसी व्यक्ति को जो, जो आपके फन एक्टिविटी को डिस्टर्ब करे या जिससे आपकी, आपका जो फन है वो खम-, खत्म हो जाए या प्राइवेसी आपकी खत्म हो जाए। कोई भी आपका सीनियर, अ, सीनियर, अ, कोई भी आपका सीनियर है या मदर या फादर है, वो यदि जबरदस्ती उसमें आते हैं तो आपका फन फैक्टर जो है, फन क्यूसेंट जो है वो खत्म हो जाता है, ठीक है, क्योंकि उसमें आप प्राइवेसी नहीं रहती है। तो इसलिए यहां पर हम बोलेंगे the fun quotient reduce significantly when mom decided to tag along. Tag along का मतलब ये होता है कि कोई जबरदस्ती बिना बुलाए आपके साथ जाता है, ठीक है, किसी पार्टी में, किसी मीटिंग में, किसी पिकनिक में यदि वो जबरदस्ती आपके साथ आता है तो उसको हम बोलते हैं टैग अलोंग, ठीक है। तो चार पांच लोग फ्रेंड्स साथ में जा रहे हैं और उसके साथ फिर यहां पर लिखा हुआ है कि, अ, जो फन फैक्टर है, फन क्यूशेंट है, वो रिड्यूस हो जाता है सिग्निफिकेंटली, क्योंकि यहां पे एक्चुअली पास्ट में बात हो रही है। The fun quotient reduce significantly when mom decided to tag along. Past sentence में इसमें बोला जा रहा है कि फन फैक्टर जो है वो कम हो गया था क्योंकि हमारे साथ हमारी मदर ने भी आने के लिए डिसाइड किया था कि हमारी मदर भी हमारे साथ आने के लिए सोच रही थी, तो इसलिए प्राइवेसी फैक्टर उसमें खत्म हो गया, इसलिए फन क्यूसेंट जो है वो कम हो गया। तो फन क्यूसेंट मतलब फन फैक्टर, ठीक है। तो इसलिए यहां पर आपका सही आंसर होगा क्यूसेंट। क्यूसेंट एक फैक्टर होता है जिसके थ्रू हम, अ, किसी, किसी व्यक्ति या वस्तु की, नॉर्मली वस्तु की, अ, किसी डिग्री को या उसकी मात्रा को हम मेजर करते हैं। मेजरमेंट का एक फैक्टर होता है क्यूसेंट। और टैग अलोंग का मतलब होता है जबरदस्ती किसी व्यक्ति के साथ जाना बिना बुलाए। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा क्यूसेंट, ठीक है।
फन क्यूसेंट का डेफिनेशन आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, the shepherd guarded a large of sheep and allowed them to move from pasture to pasture. Pasture हम बोलते हैं जो हरा घास का जो मैदान होता है उसको हम बोलते हैं पास्चर। शेफर्ड हम बोलते हैं जो शीप को यानी भेड़ बकरी को जो चराने ले जाता है उसको हम बोलते हैं shepherd. The shepherd guarded a large sheep, यहां पर मतलब शीप के ग्रुप की बात हो रही है, मतलब आपको शीप के ग्रुप का नाम यहां पर बताना है। तो शीप का जो ग्रुप होता है उसको हम फ्लॉक बोल सकते हैं, हर्ड बोल सकते हैं और मॉब बोल सकते हैं। शीप का जो ग्रुप होता है उसको हम फ्लॉक बोल सकते हैं, herd, herd of animals, herd of sheep भी बोलते हैं, ठीक है। मॉब एक्चुअली भीड़ होती है, लेकिन शीप के लिए भी इसको आप यूज कर सकते हैं, फ्लॉक, हर्ड और मॉब, ठीक है। और शोल जो होता है वो मछलियों, मछली जो होती है, फिश जो होती है, उनका कॉम्बिन, उनका ग्रुप होता है। A large number of fish swimming together is called shoal, उसको हम बोलते हैं शोल। तो शोल वर्ड हम यूज करते हैं मछली के लिए, फिश के लिए। फ्लॉक वर्ड हम यूज करते हैं शीप के लिए। तो यहां पर सही आपका जो आंसर होगा वो होगा फ्लॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, फैसीमाइल का सिनोनिम क्या है। फैसीमाइल होता है एक एग्जैक्ट कॉपी, किसी चीज की एक एग्जैक्ट कॉपी, ठीक है। जैसे हम आ, वो कराते हैं, आ, क्या बोलते हैं, जीरोक्स कॉपी हम कराते हैं। तो फैसीमाइल का सिनोनिम यहां पर होगा रेप्लिका। रेप्लिका मतलब होता है एग्जैक्ट कॉपी, किसी चीज की डिट्टो एग्जैक्ट कॉपी, उसको हम बोलते हैं रेप्लिका। तो फैसीमाइल का सिनोनिम यहां पर होगा रेप्लिका। डिस्पैरिट क्या होता है? डिस्पैरिट मतलब डिसिमिलर जो चीजें हैं, जो अलग अलग तरह की चीजें हैं या डिसिमिलरिटी है, उसको हम बोलते हैं डिस्पैरिटी। पैरिटी का अर्थ होता है सिमिलरिटी और डिस्पैरिटी का अर्थ होता है डिसिमिलरिटी, ठीक है। पिक्यूलियर मतलब जो स्ट्रेंज है उसको हम बोलते हैं पिक्यूलियर। कॉन्ट्रास्ट मतलब अलग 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 शेड्स की दो चीजें हैं उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रास्ट। डिस्पेरिट का मतलब होता है डिसिमिलियर। तो यहां पर आपका आंसर होगा रिप्लिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शॉविनिज्म। शॉविनिज्म का मतलब होता है, जैसे आपने सुना होगा मेल शॉविनिज्म, मतलब जैसे मेल और फीमेल दो जेंडर होते हैं, तो यदि एक, एक मेल व्यक्ति ऐसा मानता है कि मेल लोग, यदि पुरुष लोग या लड़के लोग ज़्यादा अच्छे होते हैं, लड़कियां उतनी अच्छी नहीं होती, तो उसको हम बोलते हैं मेल शॉविनिज्म। मतलब किसी एक थॉट के प्रति एक्सेसिव, एक्सेसिव ओपिनियन होना उसका, ठीक है। एक्सेसिव और ब्लाइंड पैट्रियोटिज्म टुवर्ड्स समथिंग, उसको हम बोलते हैं शॉविनिज्म, जो गलत भी हो सकता है, जो सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, शॉविनिज्म। तो शॉविनिज्म, और देखिए यहां पर एक वर्ड दिया है, इसका सिनोनिम होगा जीलॉट्री। जील, जील का मतलब होता है किसी एक चीज के प्रति ज्यादा पागलपन, उन्माद या उत्साह होना, ठीक है। तो शॉविनिज्म का जो सिनोनिम होगा वो होगा जीलॉट्री, ये इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अलूफ का मतलब होता है जो फ्रेंडली नहीं है, नॉट फ्रेंडली और डिस्टेंट है। न्यूट्रल मतलब जो ना तो फ्रेंडली है ना अनफ्रेंडली है, और इवन हैंडेड मतलब जो बैलेंस्ड है। तो इस तरीके से जी लॉटरी यहां पर इसका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेलोडी। मेलोडी क्या होता है? मेलोडी एक मधुर संगीत होता है या एक अच्छी सी ट्यून होती है, उसको हम बोलते हैं मेलोडी। और कैकोफोनी एक कर्कश आवाज होती है, एक हार्श आवाज होती है। तो चूंकि यहां पर आपको एंटोनिम चाहिए तो इसलिए मेलोडी का जो एंटोनिम होगा वो होगा कैकोफोनी, ठीक है। चैंट का मतलब क्या है? चैंट जैसे किसी चीज का उच्चारण करते हैं, जैसे हम मंत्र, मंत्र उच्चारण करते हैं, उसको हम बोलते हैं चैंटिंग। लिरिक हम किसी भी गीत या गाने को बोलते हैं। इन्फ्लेक्शन मतलब जब आप किसी नॉर्मल पाथ से डीविएट करते हैं, नॉर्मल पाथ से जब आप डीविएट करते हैं, दैट इज कॉल्ड इन्फ्लेक्शन। तो इस तरीके से यहां पर आपका कैकोफोनी सही आंसर होगा। इन्फ्लेक्शन का मीनिंग आप देख सकते हैं। डिफिडेंट कौन है? डिफिडेंट जो कॉन्फिडेंट नहीं है वो डिफिडेंट है, ठीक है। जो कॉन्फिडेंट नहीं है वो है डिफिडेंट। तो डिफिडेंट का यहां पर आपको एंटोनिम चाहिए और एंटोनिम होगा बैशफुल, क्योंकि बैशफुल का मतलब होता है shy. Shy due to lack of confidence, उसको हम बोलते हैं बैशफुल। डिम्यूर ये नॉर्मली लेडीज के लिए, लड़कियों के लिए यूज होता है, जो मॉडेस्ट है, सीधी सादी है, मीक है, उसको हम बोलते हैं डिम्यूर। एग्रेसिव जो काफी आक्रामक है, मीक, मीक का मतलब भी मॉडेस्ट या सीधा साधा होता है। तो बैशफुल यहां पर इसका सही आंसर होगा। ये यहां पर सारे मीनिंग्स आप देख सकते हैं। डिफिडेंट का शाय होगा क्योंकि उसमें कॉन्फिडेंस नहीं है, डिम्यूर का मॉडेस्ट होगा, ये रिजर्व होगा, शाय होगा, ये विमेन के लिए इस्तेमाल होता है, मीक का हम्बल होगा, बैशफुल का शाय होगा। To have a finger in every pie, क्या मतलब है इसका? To have a finger in every pie मतलब किसी हर चीज में इन्वॉल्वमेंट होना, to be involve in a large and varied number of activities और एंटरप्राइजेस। एक टाइम पे काफी सारी चीजों में इन्वॉल्वमेंट होना, उसको हम बोलते हैं to have a finger in every pie. तो यहां पर आपका आंसर होगा B. To make up one's mind, जैसे हम बोलते हैं कि मैंने अपना माइंड अभी मेकअप नहीं किया है, तो इसका मतलब होता है डिसीजन लेना या किसी चीज को करने के लिए डिसाइड करना। To make up one's mind का मतलब होता है टू, टू डिसाइड समथिंग, ठीक है। तो बी यहां पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, we might have doing something to help you. देखिए माइट के साथ आप फर्स्ट फॉर्म लगा सकते हैं, might, can, could, should, would, इन सभी के साथ आप फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। यदि आप हैव लगा रहे हैं, might have, could have, should have, तो इसके साथ फिर आप थर्ड फॉर्म लगाएंगे। तो माइट हैव है यहां पर, तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा माइट हैव डन। माइट के साथ जब आप हैव लगाएंगे तो इसके साथ डन भी आएगा, माइट हैव डन, यानी सी इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं, टू बी पॉजिटिवली रूड मतलब वह वॉज बीइंग, वर बीइंग, देखिए वर तो आएगा नहीं क्योंकि ही के साथ वर नहीं आएगा और वर नहीं आएगा इसमें, ठीक है। और यदि आप बीइंग लगाते हैं, ही बीइंग पॉजिटिवली रूड, ये सेंटेंस गलत है। आप ऐसे बोल सकते हैं कि he was being positively rude, he was being, जैसे यदि मैं बोलूं कि, जैसे यदि मैं बोलूं कि ही इज बीइंग पोलाइट, मतलब वह पोलाइट दिखने की कोशिश कर रहा है या पोलाइट लग रहा है। ही इज बीइंग पोलाइट मतलब वह पोलाइट बनने की कोशिश कर रहा है प्रेजेंट टेंस में। और पास्ट टेंस में यदि मैं बोलूं तो ही वॉज बीइंग पोलाइट, तो बीइंग का मतलब होता है वो ऐसा होने का प्रयास कर रहा है, ऐसा दिखने का प्रयास कर रहा है। तो ही वॉज बीइंग पॉजिटिवली रूड, वो पॉजिटिवली रूड दिखने का प्रयास कर रहा था। तो यहां पर ए आपका सही आंसर होगा। बाकी सारे आंसर्स इसमें बीइंग तो लगेगा नहीं क्योंकि इज एम आर भी वहां पर चाहिए, तो बीइंग इसमें नहीं होगा। वॉज बीइंग सही है, वर नहीं आएगा ही के साथ, तो इस तरीके से ए इसमें सही आंसर है। डिस्टॉर्टेड रिप्रेजेंटेशन ऑफ समथिंग, किसी चीज का बिगड़ा हुआ रूप, किसी चीज का खराब या डिस्टॉर्टेड रूप, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं ट्रेवेस्टी, ठीक है। ट्रेवेस्टी और मिसरिप्रेजेंटेशन भी इसको हम बोल सकते हैं। तो ट्रेवेस्टी इसमें सही आंसर होगा। सोलेमनिटी, सीरियसनेस और ग्रेविटी, ये तीनों एक ही वर्ड है, ये सीरियसनेस को बताते हैं, सोलेमनिटी, सीरियसनेस और ग्रेविटी। तो यहां पर सही आंसर होगा ट्रेवेस्टी। नेक्स्ट देखते हैं, a feeling of intense longing for something. Longing का मतलब होता है किसी चीज की, किसी चीज के लिए इच्छा या तड़प, ठीक है। A feeling of intense longing for something, किसी चीज को पाने की इंटेंस इच्छा, उसको हम बोलते हैं इंटेंस लॉन्गिंग, या यार्निंग भी बोलते हैं इसको हम इंग्लिश में। तो यार्निंग यहां पर सही आंसर होगा। अपैथी मतलब इंडिफरेंस होता है, सेटाइटी मतलब सेटिस्फेक्शन होता है, ग्रेटिफिकेशन भी सेटिस्फेक्शन होता है। तो ये तीनों वर्ड ऑलमोस्ट सेम है, तो यार्निंग यहां पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, find the correctly spelled word. इसमें परवर्टेड, परवर्टेड की स्पेलिंग फर्स्ट वाली इसमें सही है, ठीक है। परवर्टेड का मतलब होता है डिस्टॉर्टेड, बिगड़ा हुआ रूप किसी चीज का। परवर्टेड फर्स्ट स्पेलिंग इसमें सही है, बाकी ये स्पेलिंग गलत है और ये इसका मीनिंग है। Find the correctly spelled word, इसमें आपका blandness, B L A N D N E S S, B L A N D N E S S, ये वाली स्पेलिंग सही है इसमें, D, B L A N D, B L A N D N E S S, ये इसकी सही स्पेलिंग होती है। ब्लेंडनेस का मतलब होता है जिसमें कोई स्वाद नहीं है, जिस जो फीका है। टेस्ट, टेस्ट, टेस्टलेसनेस, टेस्टलेसनेस इसका सही आंसर होगा। ब्लेंड, ब्लेंड मतलब फीका या खराब या स्वाद नहीं है, उसको हम बोलते हैं ब्लेंड।
ये पैराजम्बल है द बर्निंग सन। देखिए पैराजम्बल में सिंपल लॉजिक आपको अप्लाई करना होता है। सबसे पहले सब्जेक्ट रखें, फिर वर्ब रखें, फिर ऑब्जेक्ट रखें। तो ये नॉर्मली कॉम्बिनेशन चलता है S V O, subject verb subject verb object. तो यहाँ पर आप रखेंगे the burning sun, burning sun subject हो गया, इसके बाद वर्ब आएगी तो वर्ब हो जाएगी सीम्ड, सीम्ड टू बी सकिंग, मतलब जो जलता हुआ सूरज था ऐसा लग रहा था कि हमें सक कर रहा था, सीम टू बी सकिंग। अब यहां पर लिखा है ब्लड आउट ऑफ अस, ऐसा लग रहा था कि हमारे शरीर में से वो खून को खींच रहा है, मतलब जो बहुत ज्यादा गर्मी की बात हो रही है एक्चुअली इसमें। The burning sun seem to be sucking, और यहां पर ब्लड ये किसका था, ब्लड था our blood, our very blood. तो सबसे पहले आएगा इसमें seemed, seem to be seem to be sucking, फिर जाएगा अवर वेरी और फिर जाएगा थ्री, ठीक है। तो our the burning sun seem to be sucking our very blood, तो इसमें हो जाएगा आपका, पहले आ जाएगा by seem to be sucking, फिर आ जाएगा एक्स, फिर आ जाएगा Z, by X Z, by X Z, यानी इसमें आपका आंसर होगा डी, बाय एक्स जेड, ठीक है। अब यहां पर देखते हैं I hear the sound, I hear the sound मतलब आ, मैं सुन, मेरे को सुनाई पड़ रही है एक साउंड, लेकिन साउंड किस चीज की? I hear the sound, I hear the sound of the blow, ठीक है, सबसे पहले जाएगा one, I hear the sound of the blow while I see, while I see के बाद, सी के बाद यहां पर ऑब्जेक्ट चाहिए आपको। वाइल आई सी, जिस समय मैं देख रहा हूं, क्या देख रहा हूं? His, his tool, his tool raised above his head, उसका टूल जो कि उसके हेड्स के ऊपर लगा हुआ है। तो इसमें एक्चुअली लॉजिक होता है पूरा। I hear the sound of the blow while I see, यानी इसमें होगा आपका, इसमें होगा by X Z, by X Z, ठीक है, सी इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा। ये पूरी तरीके से लॉजिकल एक्सरसाइज होती है। ये पैसिव एक्टिव वॉइस है। The tutor always answers the students questions. अब देखिए इसमें सब्जेक्ट क्या है, द ट्यूटर, वर्ब क्या है, आंसर्स, ऑब्जेक्ट क्या है, द स्टूडेंट्स क्वेश्चन। ये पूरा ऑब्जेक्ट माना जाएगा। ट्यूटर ऑलवेज आंसर्स, ट्यूटर हमेशा आंसर देता है किस चीज का, द स्टूडेंट्स क्वेश्चंस, स्टूडेंट के क्वेश्चंस का। तो ये ऑब्जेक्ट पूरा माना जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका ऑब्जेक्ट, और इसी ऑब्जेक्ट से आपका ये ये एक्टिव वॉइस है, इसी इसी ऑब्जेक्ट से आपका पैसिव वॉइस स्टार्ट होगा।
ठीक है, और चूंकि ये प्रेजेंट सिंपल टेंस है इसलिए इसमें यहां पर हम क्या लगाएंगे आगे, इसके आगे इज एम आर लगाएंगे। द स्टूडेंट्स क्वेश्चंस आर बोलेंगे हम, ठीक है। तो स्टूडेंट क्वेश्चंस आर किस में दिया है, केवल इसमें दिया है, सी में। The student questions are always answered by the tutor. इसमें बाय भी दिया है तो पैसिव वॉइस में बाय आता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो आंसर्ड दिया है, ठीक है। इज एम आर भी इसमें दिया है, आर इसमें इसलिए लगाया है क्योंकि यहां पर स्टूडेंट्स क्वेश्चंस है, तो सी इसका सही आंसर आपका होगा। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। Mother said will you tell me what it means, Pritam. तो देखिए यहां पर सैड है, ये principal clause, principal, uh, uh, reporting part है, रिपोर्टिंग पार्ट में पास्ट है तो ये वाला जो पार्ट है ये भी पास्ट में चला जाएगा। विल का हम कर देंगे वुड, ठीक है, इस मीन्स का कर देंगे मेंट और इस विल का कर देंगे वुड, तो इसका आंसर हो जाएगा वुड किस में दिया है, और चूंकि ये यस नो क्वेश्चन है इसलिए इसमें आएगा इफ या वेदर, तो इसमें हो जाएगा आपका मदर आस्क प्रीतम, प्रीतम प्रीतम तो तीनों में चारों में दिया है। Mother ask Pritam if, if he, ये विल का वुड हो गया, would tell her what it meant, इसमें मेंट भी है और इसमें वुड भी है और इसमें इफ भी है, ठीक है, तो सी इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा। तो ये नरेशन के एक दो क्वेश्चन आते हैं। अब यहां पर आपका एक क्लोज टेस्ट है, इस क्लोज टेस्ट को पढ़ते हैं और देखते हैं किस तरीके से इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। ये थोड़ा सा टेक्निकल पैसेज है और इसमें एक रिसर्च के बारे में बताया गया है। Prebiotics are the lesser known gut health promoter. आपकी जो हेल्थ होती है उसको प्रमोट करता है क्या चीज, प्रीबायोटिक। इसमें कुछ टेक्निकल टर्म्स आए हैं जिनसे आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपको केवल पैसेज को समझना है, उसके बेस पर आप सिंपली आंसर दे सकते हैं। Prebiotics are the lesser known gut health promoters which serve as food for good bacteria inside the gut. Gut actually हम पेट को बोलते हैं, और prebiotic are the lesser known gut health promoter which serve as food for good bacteria inside the gut. We found that dietary prebiotics can improve non-REM sleep as well as REM sleep. ये दो स्लीप के टाइप हैं, नॉन आरईएम स्लीप और आरईएम स्लीप। ये स्लीप के टाइप हैं और इस स्लीप को इंप्रूव कर सकता है क्या, प्रीबायोटिक्स। प्रीबायोटिक होता क्या है, एक डाइटरी फाइबर होता है, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे अभी। After a stressful event, stressful event के बाद ये स्लीप को प्रमोट कर सकता है prebiotics. Said Robert Thompson, a PhD researcher at University of Colorado Boulder in the US, prebiotics are dietary fiber found naturally in food like artichokes, raw garlic, leeks and onion.
आर्टिचोक्स हम चुकंदर को बोलते हैं, आर्टिचोक्स। रॉ गार्लिक मतलब कच्चा लहसुन। लीक हम बोलते हैं हरा प्याज जो होता है उसको हम बोलते हैं लीक्स। आर्टिचोक्स हम बोलते हैं चुकंदर को। तो इन सब्जियों में ये पाया जाता है prebiotics. When beneficial bacteria digest prebiotic fiber, they, they not only multiply, improving overall gut health, but they also release metabolic byproduct. जब इसके अंदर जो बैक्टीरिया होते हैं वो प्री, प्रीबायोटिक फाइबर को पचा देते हैं तो मेटाबॉलिक बाय, बाय प्रोडक्ट जो हैं वो रिलीज होते हैं, ठीक है। Researchers 3 week old male rats a diet of either standard chow और chow that included prebiotic. Chow और चाउ क्या है? एक, एक तरीके का, एक तरीके का खाना हो सकता है जिसको चूहे खाते हैं, ठीक है। Fed 3 week old male rat पे इन्होंने एक रिसर्च की है, तो उसके बारे में ये यहाँ पर बताया जा रहा है। They then monitor the rats body temperature, मतलब उनको चाव खिलाया रैट को और उसके बाद बॉडी टेम्परेचर को मॉनिटर किया। Gut bacteria and sleep wake cycle using electromagnetic, उन्होंने वेक साइकिल को चेक किया ईईजी को यूज करके। और brain activity testing over time finding revealed that the rats on the prebiotic diet spend more time in non rapid eye movement sleep. मतलब जिनको ज्यादा वो दिया गया था, प्रीबायोटिक दिया गया था, उन्होंने ज्यादा, अ, एन आर ई एम स्लीप को लिया। Prebiotic spend more time in non rapid eye movement sleep which is restful and restorative. Non N R E M जो है वो रेस्टफुल है और रेस्टोरेटिव है than those on the non prebiotic diet. What are the prebiotics? Prebiotic क्या है? प्रीबायोटिक एक डाइटरी फाइबर है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए इसका आंसर होगा। What type of sleep is restorative? Restorative sleep कौन सी होती है? N R E M sleep जो है वो रेस्टफुल और रेस्टोरेटिव होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? N R E M. How are metabolic by product released? जब डाइटरी फाइबर को बैक्टीरिया डाइजेस्ट करते हैं, when good bacteria digest dietary fibre, उसके बाद मेटाबॉलिक बाय प्रोडक्ट रिलीज होते हैं। तो सिंपल सा एक वो है, ये पैसेज है, when good bacteria digest dietary fibre, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं how can sleep wake cycle be monitor. Sleep wake cycle को हम मॉनिटर करते हैं यूजिंग ईईजी, ये क्लियरली दिया गया है पैसेज में। नेक्स्ट हम देखते हैं व्हाट इज चाउ। चाउ जो है वो एक रैट का एक फूड होता है। रैट का जो फूड होता है तभी तो चाउ, चाउ को, चाउ को हमने ऐसे पहचाना रैट का फूड है क्योंकि रैट का फूड जो रैट के लिए सूटेबल फूड होगा वही तो हम रैट को खिलाएँगे और उसके बाद ही तो हम उसकी, उसको मॉनिटर करेंगे कि उसकी स्लीप पर उस चीज़ का क्या फर्क पड़ रहा है। तो इसलिए यहां पर आंसर होगा rat food.
तो पैसेज जो आते हैं SSC एग्जाम में ये ज़्यादा वैसे नहीं होते, ज़्यादा टेक्निकल नहीं होते जैसे Banking सेक्टर में आते हैं, सिंपल होते हैं। बस आपने यदि पूरी तरीके से उसको कॉम्प्रीहेंड कर लिया, पूरी तरीके से समझ लिया, तो पांचों के पांच क्वेश्चंस के आप जवाब आसानी से आप दे सकते हैं। तो इस तरीके से ये सेट 23 था SSC CGL 2017 का। और यहाँ पर हमारी ऑफिशियल वेबसाइट भी लॉन्च हो गई है EXAMINEE.IN, इस पर जिस पर आप ये कोर्स देख रहे हैं उसी पर आप ब्लॉग सेक्शन में जाके इंग्लिश के सारे ब्लॉग्स आप पढ़ सकते हैं। इसमें इंग्लिश का बहुत ही बेहतरीन मटेरियल आपको मिलेगा। इंग्लिश कॉन्सेप्ट हैं, स्पॉटिंग एरर हैं, पैराजम्बल हैं और आपका पैसिव वॉइस है, ये सारे टॉपिक्स यहाँ पर आपको यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। इसके लिए आपको लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है, साइट पर ऊपर ही आप ब्लॉग सेक्शन में जाके इन सारे ब्लॉग्स को पढ़ें और इनसे आप फ़ायदा उठाएं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.